हेलो बच्चा लोग, गुड मॉर्निंग। आज हम लोग पढ़ेंगे cell the fundamental unit of life, lecture number third. पिछले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था वो पहले थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं, then आगे हम लोग nucleus and its other component के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो हमने क्या पढ़ा था? Cell wall, cell membrane, plasma membrane. Cell membrane को ही क्या कहा गया था? Plasma membrane. Plasma membrane it is the outermost covering of animal cell, क्योंकि एनिमल में जो आउटर मोस्ट कवरिंग होते हैं वो आपके प्लाज्मा के होते हैं। अब बात करते हैं प्लाज्मा की कैरेक्टरिस्टिक क्या थी, तो वो आपके कैसे होते हैं नेचर में? लिविंग होते हैं। क्या वो रिजिड और हार्ड रहते हैं? नहीं, वो कैसे रहते हैं? आपके लिविंग रहते हैं और वो रिजिड और हार्ड नहीं होते हैं। अब बताया था एक घर से एग्जाम्पल, आपके जो मेन गेट हो और एक गार्डन का गेट हो, तो गार्डन का गेट आपका सेल वॉल कहलाता है। वहीं आपके रूम का गेट आपका क्या कहलाता है? सेल मेम्ब्रेन, जहां बस कुछ ही लोग घुस सकते हैं, यानी कि सेलेक्टिवली परमिएबल टर्म आया था हमारे किसके लिए? सेल मेम्ब्रेन के लिए, also called as plasma membrane. वहीं जहां कोई भी घुस जा रहे थे that will be your cell wall. Cell wall कैसे थे? नॉन लिविंग थे। सेल वॉल कैसे थे? रिजिड और हार्ड, because plant को आप देख लेते हो क्या है? हार्ड है। वहीं हमारा सेल क्या है? आपको लिविंग मिलेगा। फिर हमने क्या पढ़ा Vacuole के बारे में। Vacuole that is present 50 to 90% in plant. वहीं जो Vacuole एनिमल में होते हैं वो बहुत ही कम होते हैं। हमने ये सब कुछ पढ़ा था। फिर एनिमल एंड प्लांट सेल में डिफरेंस करी थी हमने कि एनिमल सेल जो होते हैं छोटे होते हैं in comparison to plant cell. Animal cell के पास क्या होता है? सिर्फ और सिर्फ सेल मेम्ब्रेन होते हैं। वहीं प्लांट के पास क्या होते हैं? Cell wall as well as cell membrane दोनों होते हैं। ये सब कुछ कुछ पॉइंट हमने पढ़ा था। आज हम लोग Nucleus शुरू करेंगे और Nucleus के क्या पार्ट्स होते हैं, what is the basic characteristic of nucleus. तो ये सब पढ़ने से पहले आप इस चैनल पर जाएं, लाल बटन दबाएं, बेल आइकन पर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। देखो हमारा टॉपिक है आज का nucleus. This is the diagram of your nucleus. अब देखो ये डायग्राम में क्या कर, आप देख रहे हो जो सेंटर मोस्ट पार्ट है बीच में rounded like structure, that is your nucleus. Nucleus की डिस्कवरी किसने की है? ये आपका होमवर्क है, सोच लेना या बता ही देती हूँ। Nucleus की डिस्कवरी आपकी रॉबर्ट ब्राउन ने की है, ठीक है। ये फिगर में आप क्या देख रहे हो कि एक सेल के पास, सेल मतलब क्या हुआ, जो आपका लिविंग डिफाइन कर रहा है, सेल स्ट्रक्चरल यूनिट कहा जा रहा है। यहाँ पर क्या देख रहे हो, Nucleus है, राइबोसोम है, साइटोप्लाज्म है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है और सेल मेम्ब्रेन है। यानी कि अगर हम लोग Nucleus की स्टडी करने जा रहे हैं तो हम लोग इन सब के बारे में पढ़ेंगे। सेल मेम्ब्रेन पहले ही पढ़ चुके हैं हम लोग।
न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नया है, साइटोप्लाज्म नया है, Nucleus बिल्कुल नया है, बहुत ही वीवीआई टॉपिक, because जितने भी कंट्रोलिंग ऑर्गन होते हैं, जैसे ह्यूमन के बॉडी में आप देखते हो, हमारे बॉडी में कंट्रोलिंग ऑर्गन क्या है, हमारा ब्रेन। वैसे ही प्रोकैरियोट्स, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्रिमिटिव टाइप, जिनके पास Nucleus होते हैं। प्रिमिटिव टाइप बोलने का मतलब हुआ जिनके पास, अब देखो प्रोकैरियोटिक एंड यूकैरियोटिक में थोड़ा डिफरेंस कर लेते हैं। एक स्टूडेंट ने पूछा कि ma'am pro prokaryotic and eukaryotic में थोड़ा डिफरेंस क्लियर नहीं हो पाया। तो ये देखो, प्रो मीन्स क्या होता है, प्रोकैरियोटिक। पिछले लेक्चर में जाकर के देख लेंगे, सारा अच्छे से किया हुआ है, यहाँ बस ऊपर से ही ओवरव्यू कर रही हूँ। Pro means primitive, karyote means क्या होता है, Nucleus. जिनके पास Nucleus कैसे होते हैं, प्रिमिटिव टाइप, यानी कि ये आपका सेल है, सेल के बीच में Nucleus, और इस Nucleus के बाहर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन एब्सेंट, उन्हें क्या बोला गया है, प्रोकैरियोटिक। वहीं यूकैरियोटिक में क्या होते हैं कि आपके बॉडी में सेल, सेल के बाहर, सेल के अंदर Nucleus, Nucleus के बाहर क्या है हमारा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। ये किसका कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, तो यूकैरियोटिक का। यूकैरियोटिक जो होते हैं बहुत ही एडवांस होते हैं। यूकैरियोटिक में ही आपके जो सेल ऑर्गेनिक मिलेंगे वो डबल बॉन्डेड रहेंगे, वहीं प्रोकैरियोटिक में ऐसा कुछ नहीं होता है। But ribosome is the ribosome is the only organelle that is found in both prokaryotic as well as eukaryotic. अब देखो यहाँ Nucleus का ये हमारा स्ट्रक्चर है, थ्री डी टाइप है। क्या देख रहे हो आप, ये जो पोर पोर दिखने को मिल रहा होगा, हर जगह आपको पोर मिल रहा है, दिख रहा है यहाँ पे न्यूक्लियर पोर्स, यहाँ पे इंडिकेट भी करा हुआ है। देखो पोर का मतलब होता है छेद, यानी कि जहाँ से मैटर का एक्सचेंज हो जाए। जैसे हमारे घर में विंडो होता है, एयर का एक्सचेंज, वेंटिलेशन का काम करता है, वैसे ही Nucleus के अंदर आप क्या देख रहे हो, ये न्यूक्लियर पोर है, जो कि Nucleus का जो सराउंडिंग है और साइटोप्लाज्म का जो सराउंडिंग है, उन दोनों को क्या करता होगा, एक्सचेंज करता है। ये हमारा बीच में न्यूक्लियोलस दिख रहा है, क्रोमैटिन न्यूक्लियर इन्वेलप। देखो न्यूक्लियर इन्वेलप को ही हम लोग एक और टर्म कहते हैं न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, कहीं भी कंफ्यूज नहीं होंगे। इन्वेलप मतलब क्या होता है, जो आप शादी में जाते हो इन्वेलप लेकर के, तो एक कवरिंग को बोलते हैं, या हम लोग क्या बोल सकते हैं, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बोल सकते हैं। ये देखो Nucleus को दो भाग में बांटा गया है, nucleoplasm as well as nuclear membrane. Nuclear membrane का एक और टर्म अभी बताई हूँ, that is your nuclear envelope. Further nucleoplasm को क्या कहा गया है, एक न्यूक्लियोलस और क्रोमैटिन मटेरियल, ये सब भाग में क्या हुआ है, बांटा गया है।
अब देखो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, अभी जस्ट बताई हूँ, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो होते हैं आपके न्यूक्लियर इन्वेलप भी कहे जाते हैं। इन्वेलप है, मेम्ब्रेन है, मतलब कि प्रोटेक्शन का काम करेगा या कवरिंग का काम करेगा। ये देखो, also known as nuclear envelope, it is double lipid bilayer membrane. ये देखो जो पीछे का है ना, वहाँ का कट सेक्शन दिखाया जा रहा है, ये ऐसा ही होता है। जो पिछले बार मैंने दिखाया था क्या, ये वाला न्यूक्लियर पोर, ये जो आपको पोर्स दिख रहे हैं यहाँ पर, इस पोर्स में आपने क्या देखा कि यहाँ से क्या हो रहा है, एक्सचेंज हो रहे हैं। यही पूरा आपका कहाँ दिख रहा है ये फिगर में देखो, यहाँ जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कैसे है, डबल लेयर है, outer membrane and inner membrane. तो और आउटर और इनर उन दोनों के बीच एक पोर लाइक स्ट्रक्चर, छेद, ठीक है ना, होल, उसे क्या बोला गया है, न्यूक्लियर पोर। दिख रहा है क्लियरली फिगर से। Also known as nuclear envelope, it is the double lipid bilayer membrane. दिख रहा है ये पॉइंट आपको कैसे कैसे डबल लिपिड बाई लेयर है। Next, it surrounds the genetic material and the nucleolus in the eukaryotic cell. Eukaryotic cell बोल रही हूँ मैं, क्योंकि न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के यहाँ, न्यूक्लियस के पास यहाँ पे न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है, समझ में आया ना। न्यूक्लियस के पास क्या है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, इसलिए इसको कहाँ रखा गया है, यूकैरियोटिक में। वहीं प्रोकैरियोटिक में न्यूक्लियस के बाहर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होते हैं। दिख रहा है। अब ये क्या बोल रहा है, it surrounds the nucleolus and you genetic material. ये देखो, ये आपका बाहर में जितना ही फिगर के देख रहे हो स्ट्रक्चर, ये क्या देख रहे हो आप, ये आपका न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है इतना। The centre most part that is your nucleolus, इनको ये क्या कर रहा है, कवर कर रहा है। Consist of two lipid bilayer, inner को हम लोग हम लोगों ने क्या बोला है एंड आउटर को क्या बोला है, जो कि किससे बने होते हैं, लिपिड से बने होते हैं। इनका काम क्या है, इनवेलप है, मेम्ब्रेन है, यानी कि कवरिंग का काम करेंगे। अब ये न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म को क्या करते हैं ना, अलग कर देते हैं। देखो फर्स्ट डायग्राम में बताई थी आपको, ये आपका क्या है, न्यूक्लियोलस सेंटर में, बाहर में क्या है हमारा इतना जो राउंड स्ट्रक्चर है that is your nucleus. Nucleus को जो कवर करता है that is your nuclear membrane, ये रहा। अब ये क्या कर रहा है ना कि आपके जो बाहर के सराउंडिंग है, ठीक है, इससे कि ये वाला पोर्शन, इसको साइटोप्लाज्म कहा गया है। तो इन दोनों में सेपरेशन का काम कौन कर रहा है यहाँ पे, हम लोग का न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या कर रहा है ना, दो मटेरियल को अलग कर रहा है, एक न्यूक्लियर वाला मटेरियल और एक साइटोप्लाज्म वाला मटेरियल। क्लियर हुआ?
अब देखो Nucleus होता क्या है, तो Nucleus जो होता है, Nucleus जो होते हैं आपके स्फेरिकल, ओवल, सेपेड स्ट्रक्चर। अभी जो बताई हूँ फिगर में, बीच में आप क्या देख रहे हो, उसको स्फेरिकल देख रहे हो, ओवल देख रहे हो, ये पॉइंट याद करने की जरूरत ही नहीं है। Nucleus के पास क्या होता है, डबल लेयर कवरिंग, ठीक है, उसी को क्या कहा गया है, nuclear membrane, double layer covering, inner membrane और आउटर मेम्ब्रेन, जो कि किससे बने हुए थे, लिपिड से बने हुए थे। उन्हीं के ऊपर क्या था आपका, न्यूक्लियर पोर था, जो कि क्या कर रहा है, exchange of material. It is responsible for carrying out genetic information. अब ये जेनेटिक इंफॉर्मेशन क्या होता है, देखो बाबू, जेनेटिक इंफॉर्मेशन क्या होते हैं कि अगर मानो समटाइम्स क्या होता है कि आप जब कहीं जाते हो तो बोलते हो क्या, अरे आप पापा पे गए हो या मम्मी पे गए हो, मीन्स कहीं ना कहीं आपके अंदर जीन आया है। कौन सा जीन, तो फादर और मदर का जीन। तो ये फादर मदर का जो जीन होते हैं इसी को क्या बोलता है, बोला जाता है जेनेटिक इंफॉर्मेशन, ठीक है। It is responsible for synthesis of protein. अब प्रोटीन का सिंथेसिस कौन करते हैं, राइबोसोम। राइबोसोम एक ऐसा ऑर्गेनल है जो आपके prokaryotic as well as eukaryotic दोनों में कॉमन होते हैं। ये जो आप देख रहे हो फर्स्ट डायग्राम मैंने क्या दिखाया है, राइबोसोम को भी दिखाया था, यानी कि राइबोसोम का सिंथेसिस। अब राइबोसोम नहीं बनाएगा तो प्रोटीन कैसे बनेगा, सबसे पहले इन्हें राइबोसोम बनाना होगा, इसलिए राइबोसोम का भी सिंथेसिस ये लोग करते हैं। कौन, nucleus, nucleus, slip of tongue. अब आगे देखो, Nucleus जो होते हैं, अभी जस्ट बताई हूँ, न्यूक्लियोप्लाज्म और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में बटे होते हैं। Nucleus जो होते हैं आपके न्यूक्लियोप्लाज्म एंड न्यूक्लियर मेम्ब्रेन में बटे होते हैं। तो हमने क्या किया है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या न्यूक्लियर इन्वेलप हमने पढ़ लिया। अब हम लोग को बस पढ़ा पढ़ना क्या है, न्यूक्लियोप्लाज्म। ये जो डायग्राम था अभी Nucleus में न्यूक्लियोप्लाज्म हमने पढ़ हमने पढ़ना है, न्यूक्लियर इन्वेलप और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन हमने पढ़ लिया। अब देखो न्यूक्लियोप्लाज्म होते क्या हैं, जहाँ भी प्लाज्म वर्ड आए यानी कि फ्लूइड टाइप, जेली टाइप, ठीक है, तो it is a liquid ground substance. ये किससे कवर होते हैं, न्यूक्लियो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन या बोले तो न्यूक्लियर इन्वेलप। क्लियर हुआ। Next point is your nucleolus, जो कि सबसे सेंटर मोस्ट पार्ट था। किससे, अब सेंटर मोस्ट पार्ट है, बाहर में फ्लूइड कौन था, न्यूक्लियोप्लाज्म था। It is one और मोर इन नंबर, दिख रहा है वो आपका सेंटर में वन दिखे थे फिगर में भी जस्ट आगे में। It forms a protein forming centre like ribosome.
अब न्यूक्लियोलस में ही क्या होता है कि आपके राइबोसोम का सिंथेसिस होता है। Ribosome that is responsible for formation of protein. हर जगह आप देखोगे इस क्वेश्चन को कि what is the protein forming site, that is your ribosome. Ribosome कौन बना रहे हैं आपके? न्यूक्लियस। तो Nucleus के कौन से पार्ट में? तो न्यूक्लियो, न्यूक्लियोलस। फिर अब मैंने भी क्या बोला, बोला था कि Nucleus जो होते हैं जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को भी कैरी करते हैं। तो जेनेटिक इन्फॉर्मेशन किस वे में कैरी करेंगे? That is your chromatin material. Chromatin material क्या होते हैं कि आपके जो सेल में Nucleus के अंदर बहुत ही थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जो कि बहुत ही एक दूसरे में इंटैंगल रहते हैं, दिख रहा है ना? इंटैंगल बोलने का मतलब उलझे हुए, एक दूसरे में ही उलझ कर रह गए हैं। थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर मतलब कि धागा सा दिखेगा आपको ये। It is entangled mass of thread like structure. Cell division के पास वक्त क्या होता है, जब आप हायर क्लासेस में जाओगे तो आपको सेल डिवीजन एक चैप्टर ही मिलेगा इलेवेंथ में, जो कि बहुत ही रिस्पॉन्सिबल होता है। एक और पॉइंट बताया था आपको कि centriole that is present in animal, centriole की वजह से ही क्या होता है, आपका सेल डिवीजन होता है। वहीं प्लांट में सेंट्रियोल नहीं होते हैं। तो आप animal cell and plant cell में ये भी डिफरेंस लिख सकते हो। ये दिख रहा है, ये स्पिंडल फार्मर का फॉर्मेशन, माइक्रोफाइब्रिल का फॉर्मेशन, ऐसे ऐसे करके ये अपने इक्वेटर पे अलाइन कर जाते हैं। ये आपको हायर एजुकेशन में पढ़ना है, बट जस्ट अ ग्लांस के लिए आप पढ़ लो। देखो अब क्रोमोसोम, क्रोमोसोम क्या होता है? Chromosome is a thread like structure, वही बताई हूँ अभी कि क्रोमैटिन मटेरियल के अंदर आपका क्रोमोसोम आता है। जो मैंने यहाँ टर्म बोला है, during cell division chromatin material gets organise into chromosome. ठीक है, तो सेल डिवीजन के वक्त जब क्रोमैटिन मटेरियल खुद को क्या बोलते हैं, क्रोमोसोम बोलते हैं, उनकी स्टडी हम लोग अभी कर रहे हैं। तो क्रोमोसोम क्या होते हैं, एक थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर होते हैं। जब सेल डिवाइड करते हैं तो मेनली हम लोग को विजिबल होते हैं। तो विजिबल होते हैं, ये चीज़ भी हम लोग को पढ़ना है, कौन से फेज में विजिबल होते हैं thread like structure, prophase, metaphase, anaphase, telophase, ये सारे फेज आएंगे, उसमें क्वेश्चन रहेंगे कौन से फेज में आपके ये सेल डिवीजन विजिबल रहेंगे। ये तो बात की बात है। It is visible as a rod shaped structure when cell is about to divide. अब क्वेश्चन पूछेगा, जब सेल डिवाइड हो रहे हैं तो जो आपके क्रोमोसोम होते हैं वो कौन से शेप के हो जाते हैं, that is your rod shaped structure. कब विजिबल होंगे? जब सेल डिवाइड होने को रहेंगे।
क्रोमोसोम में दो पार्ट होते हैं, that is your DNA and protein. DNA का फुल फॉर्म लिख लेना, डीऑक्सी राइबोज न्यूक्लिक एसिड। अब देखो डीऑक्सी राइबो, यहाँ वर्ड क्या आया है, राइबो। देखो इधर फिर से, डीऑक्सी राइबो न्यूक्लिक एसिड। अब देखो नाम में ही क्या दिया हुआ है, राइबोज, ठीक है। प्रोटीन का सिंथेसिस ये करते हैं ना। अब देखते हैं हम लोग किसकी बात करते हैं। It contain genetic information. Chromosome को दो भाग में बांटा गया है, that is your DNA and protein. DNA deoxyribonucleic acid and protein का कौन सा प्रोटीन मिलता है हमारे क्रोमोसोम में, that is your histone protein. इसका भी फर्दर क्लासिफिकेशन है but in higher classes. It contain gene. अब देखो डीएनए के पास क्या होते हैं ना, जीन होते हैं। जीन क्या होते हैं कि ये जो आपका क्रोमोसोम है ना, क्रोमोसोम के ऊपर बीड लाइक स्ट्रक्चर, जैसे कि आप क्या देखते होगे अपनी मम्मी को या सिस्टर को या एनीवन, उनके गले में जो माला होता है एक रस्सी में ना, वो बीच में मोती सा बना रहता है, तो वो मोती आपका क्या कहलाएगा, जीन कहलाएगा। वो जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर जिसमें मो-, मोती को गूंथा गया है, वो जो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर है उसे क्रोमोसोम कहा गया है। समझ में आया? दिख रहा है यहाँ पे it contain gene, यानी कि क्रोमोसोम के अंदर क्या होते हैं, जीन होते हैं। वो कैसे होते हैं, बीड लाइक स्ट्रक्चर। अब क्या होता है, functional segment of DNA is your gene. मैंने बताया अभी कि जो आप में हेरिडिटी का ट्रांसमिशन हो रहा है, हेरिडिटी कैरेक्टर का, like eye colour, hair colour, height, ये सब के, ये सब के सब आपके कैरेक्टर्स हो गए। तो ये सब आप कहाँ देख रहे हो, सबके सब रिस्पॉन्सिबल किसके वजह से होते हैं, जीन की वजह से। जीन कहाँ का मिलता है, क्रोमोसोम मिलता है। क्रोमोसोम कहाँ मिल रहा है, आपके Nucleus के अंदर मिल रहा है। समझ में आया? It contain genetic information from one generation to the next one. Clear हो गया ये पॉइंट? अब देखो अभी जस्ट बताई हूँ आपको plant cell and animal cell में what is Vacuole. तो Vacuole क्या हुए थे आपके, कि जो भी एक्स्ट्रा सेलुलर मटेरियल का डाइजेशन, उनका एब्जॉर्प्शन, ये सब कहाँ होगा, क्योंकि ह्यूमन के पास क्या होता है ना, ह्यूमन और मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म या यूकैरियोटिक बोलोगे, वो मल्टी होते हैं, मतलब हर एक काम के लिए उनके पास अलग सेल डिफाइंड होते हैं। सेल का मतलब ही क्या होते हैं, जो आप एक लाइफ को डिफाइन कर रहा है। सेल अपने आप में ही क्या है, जो अपने अंदर लाइफ को रखे हुए है। तो कैसे, तो either digestion, respiration, excretion, elimination, assimilation, जितने भी टर्म आपको बताया गया है वो सब क्यों हो, क्यों हो पाते हैं, just because of the cell. अब देखो Vacuole की बात करती हूँ तो Vacuole ये फिगर से समझाया क्या जा रहा है।
जो ग्रीनिश पार्ट दिख रहे हैं, ठीक है ना, जो हरे हरे दिख रहे हैं आपको, that is your plant plant cell. जो उससे लिटिल स्मॉलर दिखे हैं वो आपके एनिमल सेल हैं। बताया था कि प्लांट में इतने कलरफुल क्यों होते हैं, just because of the of the plastid. Plastid के वजह से ही वे इतने कलरफुल दिखते हैं, आइदर ग्रीन, येलो, क्योंकि प्लास्टिड में भी बहुत तरह के होते हैं, क्रोमोप्लास्ट, क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट, ये सारे कलर होते हैं प्लास्टिड के अंदर ही। प्लास्टिड सिर्फ और सिर्फ कहाँ मिलता है आपका? प्लांट के अंदर मिलता है, वहीं एनिमल में ये सेल नहीं होते हैं। तो आप क्या देख रहे हो कि इसमें ये जो इतना सारा स्ट्रक्चर दिख रहा है, वहीं इसमें क्या है, इतना छोटा सा structure. Let me change the colour. ये देख रहे हो आप यहाँ पे एक डॉटेड लाइक स्ट्रक्चर कहाँ प्रेजेंट है? एनिमल में प्रेजेंट है। वहीं इतना सारा वॉल्यूम किसने ऑक्यूपाई कर रखा है? Vacuole ने, in case of plant. Next one is your vacuole का काम होता क्या है? बस सिर्फ और सिर्फ स्टोरेज, आइदर सॉलिड कंटेंट और लिक्विड कंटेंट। Vacuole जो होते हैं small membrane bound vacuole filled with the fluid. अब देखो Vacuole जो होते हैं ना, उनकी कवरिंग को हम लोग ने क्या बोला है? Tonoplast. The covering of vacuole is your tonoplast. इसमें क्या होते हैं? फ्लूइड फील्ड होते हैं और इनका काम क्या होता है? सिक्रीशन, एक्सक्रीशन एंड स्टोरेज। ये किसका काम है? Vacuole का काम है। अब प्लांट में Vacuole में क्या अंतर है और एनिमल में Vacuole में क्या अंतर है, आप इसे एक बीच से लाइन ड्रॉ करके भी बना सकते हो या ऐसे भी लिख सकते हो। अभी जस्ट बताई हूँ 50 टू 90% वॉल्यूम जो होते हैं प्लांट में कौन ऑक्यूपाई कर रहे हैं? That is your Vacuole. इसलिए उनका साइज कैसा होता है? बड़ा होता है। The size is, the size of cell is very large, approx 50 to 90% of the cell. अगर इतना ज़्यादा वॉल्यूम ले रखा है तो उसे हटा नहीं सकता कोई, यानी कि इसका मतलब ये टेम्पोररी नहीं है, तो ये क्या कहलाएगा आपका? परमानेंट। इनका जो अंदर में प्रोडक्ट होते हैं जिसके वजह से सिक्रीशन कर पाता है, एब्जॉर्प्शन कर पाता है और what ever, ठीक है, ये सारे प्रोसेस से अंदर कुछ ना कुछ तो ऑर्गेनिक सब्सटेंस प्रेजेंट रहेंगे। तो क्या होते हैं अंदर? Amino acid, sugar, organic acid and some protein. वहीं अब देखो ये जो है जितने लाइन आपको लिखाया गया है ये सारे आपके एनसीईआरटी के लाइन है। So please do remember, nothing is above your syllabus और beyond your syllabus. It provides turgidity और रिजिडिटी, यानी कि जो मैंने बताया था कि आप एक्सटर्नल फैक्टर अगर कोई आता है तो उसको क्या करते हैं, अपने शेप को मेंटेन करना, यानी कि एक्सटर्नल फैक्टर्स को क्या करते हैं, ये रोकते हैं और टर्जिडिटी एंड रिजिडिटी प्रोवाइड करते हैं।
वहीं एनिमल सेल में आपने क्या देखा कि Vacuole may be present और एबसेंट। जस्ट फिगर को फिर से देखो, Vacuole may be present और एबसेंट दिख रहा है, ये बहुत ही छोटे से हैं, हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। It is temporary, इतना छोटा है कि जब ज़रूरत नहीं पड़ा जो तो ये हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। ये क्या स्टोर करते हैं? अब देखो, जितने भी आप खाना खाते हो यूज़ अप नहीं होता है तो वो आपके बॉडी में ग्लाइकोजन के फॉर्म में रहते हैं। वहीं प्लांट के केस में क्या होता है, वो स्टार्च के फॉर्म में होते हैं। ये टेम्पोररी होते हैं। होप सो बच्चों आप लोगों को इतना लेक्चर समझ में आ गया हो। Thank you.